हाय दोस्तों, कैसे आप लोग? मैं उम्मीद करता हूं आप लोग ठीक होंगे। नॉन स्टॉप जो फ़्लाइट है खुल रही है, अब कई देशों के लिए इंडिया से फ़्लाइट खुल रही है। सऊदी से भी कुछ बड़ी अपडेट आया है दोस्तों, जिसके बारे में हम अभी बात करेंगे। उससे पहले आप सबसे एक रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। पहली अपडेट है दोस्तों, अबू धाबी से, जो Mumbai से अबू धाबी के लिए फ़्लाइट नॉन स्टॉप खुल चुकी है। अगर कोई अबू धाबी या दुबई जाने वाला है तो Mumbai से अबू धाबी के लिए नॉन स्टॉप फ़्लाइट ले सकता है। एयर इंडिया ने ये बात अपने ट्विटर हैंडल पे बताया है। दूसरी अपडेट है दोस्तों, नॉन स्टॉप फ़्लाइट मस्कत के लिए, यानी Mumbai से मस्कत आप जा सकते हैं। और एक दूसरी फ़्लाइट और है अहमदाबाद से मस्कत के लिए। ये जो फ़्लाइट है दोस्तों, ये उन लोगों के लिए एक राहत भरी खबर है जो आदमी जो तीसरे कंट्री होके सऊदी आ रहे थे, उनके लिए एक राहत भरी खबर ये है कि पैकेज का जो रेट है काफ़ी कम हो गया है। लोग पहले एक लाख सत्तर हज़ार, एक लाख अस्सी हज़ार या दो लाख लगा के भी आ रहे थे, उनको उनका जो पैकेज है काफ़ी कम हो गया है। ये जो नॉन स्टॉप फ़्लाइट खुल रही है उसके वजह से एक लाख बीस हज़ार, एक लाख दस हज़ार, यहाँ तक के एक लाख रुपए तक भी लोग आ रहे हैं। यानी कहा जाए तो मिला जुला करके एक लाख के आसपास का पैकेज चल रहा है। अगर कोई तीसरी कंट्री होकर के आता है जिनका Vaccine_Saudi में नहीं लगा है, वो आदमी जो मजबूरी में आना चाह रहा है, खुशी से खैर खैर कोई नहीं आएगा, चूँकि रेट ये भी ज़्यादा ही है। अगर डायरेक्ट फ़्लाइट सऊदी खोल देती है तो मुझे लगता है साठ सत्तर हज़ार तक रेट लगेगा, उसके बाद आदमी आ सकता है। तो इसका लिए इंतज़ार करना होगा कि आपको साठ सत्तर हज़ार के लिए, चूँकि अभी तो डायरेक्ट फ़्लाइट खुली नहीं है, जब खुलेगा तब आप आ सकते हैं। लेकिन जो नॉन स्टॉप तीसरे कंट्री के लिए खुला है, जैसे मस्कत ओमान है या दुबई है या और भी जगह के लिए जो खुल रहा है, यहाँ पे एक राहत भरी खबर है कि पैकेज का रेट कम होगा। तीसरी बात है दोस्तों, सऊदी के स्वास्थ्य मंत्रालय के तरफ से एक खबर आ रही है कि उन्होंने कहा है कि तीसरी डोज उनको लगाना होगा जिनको किडनी की प्रॉब्लम है। उन्होंने इसलिए ये बात कहा है क्योंकि जिनके जिनका किडनी का प्रॉब्लम है और उनको कोरोना हुआ है, उनका जो यानी इफ़ेक्ट है वो काफ़ी दिनों तक रहता है। तो उनके लिए कहा गया है कि बेहतर होगा कि तीसरा जो डोज है वैक्सीन का वो भी लगा ले, तो उनका जो स्वास्थ्य है हो सकता है जल्द उनको राहत मिले इससे, यानी उनका जो इफ़ेक्ट है हो सकता है ख़त्म हो जाए। तो इसलिए उन्होंने स्वास्थ्य मंत्रालय के तरफ से ये कहा गया है कि तीसरी डोज ज़रूर लगाए, जिनको इस चीज़ इसका जो किडनी का बीमारी है अगर है उनको तो ज़रूर लगा ले। तो ये कुछ अपडेट था दोस्तों, और वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.